Good morning all of you. तो कैसी है जनता? मैं Naman Kumar Mishra आपका मेडिको डायनेमिक्स में हार्दिक स्वागत करता हूं। और अपन स्टार्ट कर रहे थे एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के बहुत बेसिक चैप्टर से, जो कि था टिश्यू। उसके अंदर अपन एपिथेलियम एंड मस्कुलर टिश्यू पढ़ चुके थे। एंड आज अपन बहुत स्पेशल टिश्यू स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो कि बहुत मेजर को अपना घेरता है पोर्शन, तो वो है CONNECTIVE TISSUE। तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले जनता से एक बात करना चाहूँगा कि भाई लोगों, दो वीडियो डल चुकी हैं, अगर आपको किसी तरह से कोई प्रॉब्लम आ रही है तो सबसे पहले तो आप उसको लाइक्स करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। और अगर कंटेंट हमारा बहुत, हम अंदर से जो भी नोट्स हैं आपके, वो आपको हमारे कंटेंट में मिल जाएंगे। फिर भी अगर कोई दिक्कत आ रही है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में हमको कमेंट कीजिए, बट सब्सक्राइब जरूर करिए। लेकिन एक बात, अभी भी अगर हाथ में फ़ोन लेके बैठे हो तो यार सूने सूने मत बैठो, प्लीज़ अपना जो अंगूठा है उसको एक फेंक के मारो। किसके ऊपर? लाइक बटन के ऊपर मारो। और एक तेज चाटा पड़ना चाहिए किसके ऊपर? सब्सक्राइब के ऊपर। चाटे के अंदर स्क्रीन पे मत मार देना, चाटे उंगली से मारनी है सब्सक्राइब के ऊपर, स्क्रीन तुम्हारी ही टूटेगी। तो सिर्फ एक उंगली से सब्सक्राइब बटन प्लीज़ दबा दीजिए। आइए स्टार्ट करते हैं CONNECTIVE TISSUE। इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं। एज द नेम सजेस्ट, बहुत कॉमन सी लाइन है मेरी, पहले ही वीडियो देखोगे दो तो उसके अंदर भी मैंने यही बोला, एज द नेम सजेस्ट। किसी ने बोला है कि नाम में तो कुछ नहीं रखा, बट यहाँ बायोलॉजी है, मेडिकल है, यहाँ पे नाम में बहुत कुछ रखा है, नाम जानना ज़रूरी है, ठीक है। तो as a name suggest connective tissue are majorly use to connect. जी हाँ, CONNECTIVE TISSUE है तो काम किसका करेगा? कनेक्ट का मतलब जोड़ने का काम करेगा। बॉडी में बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको जोड़ता है CONNECTIVE TISSUE, ठीक है। टेंडन्स की बात करूँ तो बॉडी को के किससे किसको जोड़ेगा अपने? टेंडन्स जोड़ता है अपने बॉडी को, मसल को जोड़ता है, लिगामेंट्स जोड़ते हैं अपनी बॉडी के। देन उसके बाद होता है अपना कोलेजन फाइबर्स भी ऐसे बनते हैं जो कि अपनी बोन, बोन बनाते हैं, वो भी मेजरली बहुत जगह से कनेक्टेड रहती है। इवन कि अपने जो इंटरनल ऑर्गन है, किडनी की बात करूँ या फिर लिवर की, वो भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी चीज़ से कनेक्ट हो रखे हैं, तो वो क्या है? CONNECTIVE TISSUE है अपने, ठीक है। आगे बात करते हैं most abundant in our body, मतलब कि सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला जो टिश्यू है वो है अपना CONNECTIVE TISSUE। तो अपने बॉडी में सबसे ज़्यादा क्या मिलेगा? CONNECTIVE TISSUE मिलेगा। और भी चीज़ें हैं बॉडी में अबेंडेंटली, लेकिन अगर टिश्यू के बेसिस पे बात करें, सिर्फ टिश्यू के बेसिस पे, तो सबसे ज़्यादा चारों टिश्यू में क्या मिलेंगे? CONNECTIVE TISSUE सबसे ज़्यादा मिलता है। Matrix is present in large amount. हाँ, मैं बीच में एक पॉइंट भूल गया जो कि है मेड अप ऑफ, कि भाई अब अपना CONNECTIVE TISSUE है तो बना किससे है? तो made up of cells. Cells आप सबको बहुत अच्छे से पता है कि सेल क्या है। It is the basic fundamental unit of our life, जो कि सब जानते हैं, स्ट्रक्चरल एंड फंडामेंटल यूनिट होती है अपनी लाइफ की, ठीक है। तो अगर कोई टिश्यू है तो वो किससे बनता है? सेल से ही बनेगा, तो ऑब्वियसली सेल तो इसमें मिलेंगे। देन फाइबर्स, फाइबर्स की बात करूँ तो अगर हिंदी में बोलूँ तो इसको क्या कहेंगे अपन? रेशा। कुछ रेशा ऐसे होते हैं, अगर मैं बाहर की एग्जांपल दूं कि अगर आपने जूट है, जूट की आपने देखी होगी रस्सी आती है, उस रस्सी को आपने जोड़ा तो जोड़ के अपन एक पूरा आटे का कट्टा बना लेते हैं, एक पूरी बोरी बन जाती है। तो ऐसे अंदर अपनी बॉडी के अंदर बहुत सारे ऐसे फाइबर्स होते हैं जो अपने क्या इंटरनल ऑर्गन्स को जोड़ के रखते हैं, ठीक है। तो इसलिए फाइबर्स भी ज़रूरी हैं। तीसरी चीज़ मैट्रिक्स। मैट्रिक्स कुछ नहीं है, अगर मैं मैट्रिक्स को कंपेयर भी करना चाहूँ साइटोप्लाज्म से तो मैं पूरा कंपेयर नहीं करूँगा। क्यों? क्योंकि साइटोप्लाज्म के अंदर भी अगर माइटोकॉन्ड्रिया है तो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर का जो कंटेंट है उसको भी अपन मैट्रिक्स ही कहते हैं। तो इसको एज अ साइटोप्लाज्म पूरा कंपेयर नहीं करेंगे, बट ये मैट्रिक्स जो होता है एक ऐसा सब्सटेंस है जिसकी वजह से सेल को बहुत सारे प्रोसीजर्स या फिर कोई रिएक्शन हो गई या फिर कोई कैटलिस्ट रिएक्शन हो गई या फिर कोई अपना मेटाबॉलिक रिएक्शन हो गई या फिर कुछ भी काम है उसके अंदर ये हेल्प करता है, तो मैट्रिक्स मिलेगा। ठीक है। Then आगे पॉइंट आता है matrix is in large amount. Common सी बात है, अगर अबंडेंट मिलता है CONNECTIVE TISSUE बॉडी में तो मैट्रिक्स भी ज़्यादा ही मिलेगा। देन बात करते हैं फंक्शंस की। फंक्शन में आपको एक एक अच्छे से समझाना चाहता हूँ। बाइंडिंग एंड स्ट्रक्चरल सपोर्ट, मतलब कि जोड़ना और फिर उसको सपोर्ट करना। मैंने आगे एक सब आपको चीज़ बताई थी, एक पिछली क्लास में एक एग्जांपल दिया बबली का। बबली एक नाम ऐसा है जो सबको याद हो जाता है, तो बबली जो नाम है, बबली से मैंने एग्जांपल दिया, ब से बोन, ब से बोन और ली से लिगामेंट, बबली मतलब बोन टू बोन को जोड़ने वाला कौन है? लिगामेंट। तो इसमें एग्जाम फंक्शन का काम है, जो लिगामेंट बनता है वो भी एक तरह का CONNECTIVE TISSUE है। तो उसने क्या करा, बाइंडिंग मतलब कि किससे जुड़ा, बोन से जुड़ा, और फिर स्ट्रक्चरल सपोर्ट मतलब कि क्या प्रोवाइड करा उसने, बोन को एक स्ट्रक्चरल सपोर्ट, क्योंकि अगर वो जुड़ा रहेगा तभी अपन बोन को आगे से क्या होगा, वो सपोर्ट में लगी रहेगी लिगामेंट से। ठीक है। उसके बाद आता है प्रोटेक्शन। प्रोटेक्शन मतलब बचाव है। और बहुत सारे अपने बीच में आगे CONNECTIVE TISSUE से पढ़ेंगे जो कि प्रोटेक्शन का काम, अगर एग्जांपल दूँ ब्लड, तो ब्लड में बहुत सारे कंस्टिट्यूएंट होते हैं, बहुत सारे कंस्टिट्यूएंट होते हैं ब्लड के अंदर। तो ब्लड के अंदर कुछ मिलती है एंटीबॉडीज़। तो एंटीबॉडीज़ भी अगर मैं एग्जांपल दूं तो क्या होगा कि अपना प्रोटेक्शन का काम करती हैं। देन होता है ट्रांसपोर्टेशन। वापस वही एग्जांपल देना चाहूँगा कि बेस्ट एग्जांपल क्या है, ब्लड। ब्लड के अंदर आपको सब कुछ मिलेगा, ऑर्गेनिक सब्सटेंस मिलेंगे, इनऑर्गेनिक सब्सटेंस मिलेंगे, सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, सब कुछ मिलेगा, हार्मोन भी मिलेंगे, उसके बाद में आपको एंजाइम्स मिलेंगे, उसके बाद में आपको क्लॉटिंग फैक्टर्स भी मिलेंगे। हाँ जी, बहुत कुछ मिलता है ब्लड के अंदर। बट ब्लड के अंदर अपन ट्रांसपोर्टेशन की बात करते हैं, ब्लड क्या ले जाता है, न्यूट्रिएंट्स को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का काम करेगा। अपने टिश्यूज़ को न्यूट्रिएंट प्रोवाइड होना है, तो मान लीजिए अगर पैर के जितने भी टिश्यूज़ हैं उनको न्यूट्रिएंट चाहिए तो कहाँ से आएगा, ब्लड ही तो देगा। ठीक है। तो ट्रांसपोर्टेशन, या फिर अपन को गैस चाहिए, बॉडी में गैस एक्सचेंज होता है, तो उसके लिए भी क्या होगा, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज भी कौन करवाता है, अपना ब्लड करवाता है। ब्लड भी एक तरह से CONNECTIVE TISSUE में ही आता है। देन इंसुलेशन। इंसुलेशन बहुत अच्छी आप मैं प्रॉपर्टी बताना चाहूँगा अपनी बॉडी के अंदर। इंसुलेशन क्या होता है कि आपने कोई भी बॉडी ली या कोई भी ऐसा कंटेनर लिया या कोई भी ऐसा जार लिया जिसको आपने किसी ऐसे मटेरियल से कवर कर दिया जिसकी वजह से जो उसकी अंदर की हीट है वो बाहर नहीं जा पा रही है। तो जो बाहर नहीं जा पा रही है उसको क्या कहते हैं अपन, इंसुलेशन कहते हैं। ऐसे ही अपने बॉडी में भी हीट बहुत ज़रूरी होती है। क्यों ज़रूरी होती है? क्योंकि अपने बॉडी में कुछ ऐसा अमाउंट का ऐसा फिक्स्ड टेम्परेचर होता है जिसके ऊपर अपनी बॉडी फंक्शन करती है। मतलब आपकी एंजाइम की रिएक्शन भी उस पर होगी, मेटाबॉलिक रिएक्शन भी उसी पे होंगी और बहुत सारे प्रोटीन भी उसी पे जनरेट होंगे। मतलब मेजर जो अपना फंक्शन होता है बॉडी का वो उसी टेम्परेचर पे होता है। तो अगर अपन टेम्परेचर लूज कर देंगे तो अपन किसमें चले जा सकते हैं? हाइपोथर्मिया में। हाइपो मतलब होता है कम और थर्मिया मतलब टेम्परेचर का कम होना। तो बॉडी में अगर आप हाइपोथर्मिया में जाते हैं तो आगे बहुत दिक्कतें आ सकती है आपको। तो बॉडी हाइपोथर्मिया में नहीं जाए या फिर अपने बॉडी से ज़्यादा से ज़्यादा हीट लूज नहीं हो तो CONNECTIVE TISSUE इसके अंदर भी इंसुलेशन मतलब कि उस हीट को लॉस होने से बचाता है कहीं ना कहीं, ठीक है। आगे चलते फॉर्मेशन किससे बने हुए हैं, मैंने पहले इंट्रोडक्शन में आपको बता दिया। मैट्रिक्स है, फाइबर्स हैं एंड सेल्स हैं। अब आगे चल के डिटेल में इनको पढ़ते हैं। अब आता है मैट्रिक्स। मैट्रिक्स जनरली जो दोस्तों इसके अंदर मैंने बताया है, तीन पॉइंट मैंने रखे हैं, म्यूकोपॉलीसेकेराइड है, ग्लाइकोप्रोटीन है और फाइबर्स भी प्रेजेंट हो। मैट्रिक्स जनरली किसका बन सकता है? म्यूकोपॉलीसेकेराइड। पॉलीसेकेराइड अपन आगे कार्बोहाइड्रेट जो पढ़े, पढ़ेंगे तो सैकरीज जो शब्द इस्तेमाल होता है वो होता है कार्बोहाइड्रेट या फिर शुगर के लिए। और पॉलीसेकेराइड का मतलब कि जो शुगर है या फिर कार्बोहाइड्रेट है उनकी क्या होती है, ब्रांचिंग और उनकी चेन्स होती हैं जिनको अपन पॉली कहते हैं। पॉली मतलब ज़्यादा। तो जो अपनी ब्रांचिंग होती है या चेन वाली जो अपनी कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं उनको हम पॉलीसेकेराइड करते हैं। तो किससे बन सकता है मैट्रिक्स? म्यूकोपॉलीसेकेराइड से। ग्लाइकोप्रोटीन जो होता है एक तरह का प्रोटीन होता है जिसको अपन कॉन्जुगेटेड प्रोटीन कहते हैं। तो क्यों? क्योंकि इसके अंदर ग्लाइकोजन मतलब कि इसके अंदर क्या होता है ग्लूकोज और जो अपना वो होता है कार्बोहाइड्रेट वो एज अ कॉन्जुगेटेड पार्टनर होता है। तो जनरली अपन यही नॉर्मली समझना चाहेंगे क्योंकि ये जो पॉइंट है आगे अपन और भी पढ़ेंगे बायोकेमिस्ट्री के अंदर कि मैट्रिक्स किससे, एक तो म्यूकोपॉलीसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड मतलब कि ग्लूकोज है, ग्लूकोज है मतलब कि एनर्जी है, और ग्लाइकोप्रोटीन मतलब प्रोटीन है, प्रोटीन है मतलब कि आपको आगे जो टिश्यू का और ट्रांसफॉर्मेशन और आगे जो टिश्यू बिल्डिंग है उसके अंदर हेल्प मिलती है। फाइबर्स जो कि इंटैक्ट रखने के काम मतलब कि जोड़ के रखने के काम आते हैं। तो मैट्रिक्स किससे बन सकता है? म्यूकोपॉलीसेकेराइड से बन सकता है, ग्लाइकोप्रोटीन से बन सकता है और फाइबर से भी बनता है। अब अपन बात करते हैं फाइबर्स कि अगर CONNECTIVE TISSUE में फाइबर्स मिलेंगे तो कौन-कौन से मिल सकते हैं। जनरली तीन तरह के फाइबर्स मिलते हैं, अपन तीन तरह के फाइबर डिस्कस करेंगे। होते हैं कोलेजन, इलास्टिन और रेटिकुलेट। सबसे पहले अपन बात करते हैं कोलेजन। तो मैंने यहाँ पे कोलेजन फाइबर्स जो हैं उसकी कुछ स्पेसिफिक पॉइंट रखे हैं, उसकी कैरेक्टरिस्टिक रखी है। ये कैरेक्टरिस्टिक सिर्फ कोलेजन फाइबर के हैं तो अपन आप इसको नोट कर सकते हैं आराम से। कोलेजन फाइबर सबसे पहले कलरलेस होता है, कोलेजन फाइबर का कोई कलर नहीं होता दोस्तों। जैसे लोग रंग बदलते हैं ना, कोलेजन फाइबर अपना रंग नहीं बदल सकता, लोग बदल सकते हैं अपना रंग, कोलेजन फाइबर नहीं बदलेगा, ठीक है। फाउंड इन बंडल्स, उससे पहले मैंने लिखा फॉर्म बाय कोलेजन प्रोटीन, एक तरह का प्रोटीन होता है कोलेजन जो कि क्या बनाता है आगे कोलेजन फाइबर्स बनाता है। फाउंड इन बंडल्स, हमेशा जो कोलेजन फाइबर होगा वो बंडल्स के फॉर्म में होगा। बंडल्स के फॉर्म में होने की वजह से इसकी एक स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक बनेगी, वो आगे डिस्कस करते हैं अपन। गिव स्ट्रेंथ, आपने सुना होगा, यूनिटी, एकता में दम है, तो यही है। अगर मैंने किसी चीज़ की एक और कहानी सुनी होगी आगे कि एक इंसान ने अपने बच्चों को लकड़ियाँ दी थी कि भाई तुम लकड़ियाँ तोड़ो, तो सब बच्चों ने एक एक लकड़ी तो तोड़ दी, लेकिन जब उसने लकड़ी जोड़ के दी तो लकड़ी नहीं तोड़ पाए थे। तो क्या है यूनिटी। तो क्या हुआ, कोलेजन प्रोटीन बंडल्स में मिलता है, मतलब कि बंडल के अंदर है तो क्या प्रोवाइड करेगा, स्ट्रेंथ, मतलब ताकत, एक तरह से स्ट्रेंथ प्रोवाइड करवाता है आपके CONNECTIVE TISSUE को। दूसरा है फ्लेक्सिबल बट not extensible, मतलब कि आप इसको फ्लेक्स कर सकते हो, मोड़ तो सकते हो लेकिन इसको खींच नहीं सकते। कोलेजन फाइबर क्या मान लीजिए बंडल है तो बंडल भले ही कैसे है तो भले तोड़ तो टूटेगा तो है ही नहीं, क्यों? क्योंकि स्ट्रेंथ है और स्ट्रेंथ प्रोवाइड करवाता है आपके बॉडी को। जो अपनी बोन है, बोन के अंदर का मैट्रिक्स भी कोलेजन फाइबर्स का ही बनता है, वो लेमिला के फॉर्म में अरेंज होता है कोलेजन फाइबर्स, है ना। तो इसलिए क्या बोन के अंदर भी क्या होती है, स्ट्रेंथ होती है, ठीक है। अब आप बोलो कि एक बोन फेंक के मारूंगा मुंह पे, अगर बोन फेंक के मुंह पे पड़ेगी ना तो लगेगी इंसान के, इसलिए लगेगी क्योंकि कोलेजन फाइबर अंदर है, ठीक है। तो कोलेजन फाइबर क्या है, फ्लेक्सिबल है बट एक्सटेंसिबल, मतलब आप कोलेजन फाइबर को फ्लेक्स मतलब खींच तो सकते हो, मतलब मोड़ तो सकते हो, लेकिन खींच नहीं सकते। एक्सटेंसिबल मतलब खींच के बड़ा नहीं कर सकते। Found in all connective tissue, mostly in skin, tendons, ligaments and bones. मैंने डाला है कहाँ कहाँ मिल सकता है, वैसे तो हर CONNECTIVE TISSUE में मिलेगा, लेकिन कहाँ का ज़्यादा मिलेगा, स्किन में, स्किन के नीचे अपन को मिलता है। Then tendons, tendons जो होते हैं अपने किसको, मसल को बोन से जोड़ते हैं, तो टेंडन्स के अंदर भी ये बनता है। लिगामेंट जो बोन से बोन को जोड़ने वाला, मतलब बबली, तो बोन से बोन को जोड़ने वाला लिगामेंट, लिगामेंट भी इससे बना। और बोन्स तो है ही, बोन्स तो बने क्योंकि अब जहाँ जहाँ ये मिलेगा वहाँ वहाँ क्या प्रोवाइड कराएगा, स्ट्रेंथ। तो इसका मेजर फंक्शन क्या है, इसका एक स्ट्रेंथ प्रोवाइड कराना, ठीक है ना। उसके बाद बताया इलास्टिन टिश्यू। अब जैसे कि इलास्टिन टिश्यू के अंदर क्या है, येलो कलर्ड होता है, फॉर्म बाय इलास्टिन। ये क्या होता है, येलो कलर्ड होता है और किससे बना होता है, इलास्टिन प्रोटीन से। कंपेयर करेंगे, कोलेजन किसका बना हुआ है, कोलेजन प्रोटीन का बना हुआ है। इलास्टिन किसका बना हुआ है, इलास्टिन प्रोटीन का बना हुआ है। कोलेजन कैसा है, कलरलेस है, और इलास्टिन कैसा है, येलो कलर्ड है, ठीक है। Then elastin pro-, protein की, क्योंकि नाम है इलास्टिन, नाम में इलास्टिक है, तो उसका क्या फंक्शन होगा, फ्लेक्सिबल एंड एक्सटेंसिबल, मतलब कि आप इसको फ्लेक्स मोड़ भी सकते हो और इसको आप खींच भी सकते हो, मतलब ये रबड़ बैंड की तरह है, इसको आप कुछ भी करो मोड़ भी सकते हैं एंड खींच भी सकते हैं। अब सबसे मेन बात कि ये मिलता कहाँ कहाँ है, तो found in large arteries and lining of nerve cell. अपनी जो लार्ज आर्टरीज हैं, अपनी ल-, जो आर्टरीज होती हैं उसकी एक लाइन होती है, ट्यूनिका मीडिया कहते हैं, मिडल लेयर होती है आर्टरीज की, खासकर लार्ज आर्टरीज, अरोटा जैसी जो आर्टरीज है उसकी मिडल लाइन होती है ट्यूनिका मीडिया, वहाँ पे ये जो होता है अपना इलास्टिन टिश्यू बहुत मिलता है। क्यों मिलता है? क्योंकि ये जो फाइबर होता है आराम से खींच सकता है, कम हो सकता है, तो वहाँ पे क्या बीपी, अगर आपका हार्ट जो होता है पंप करता है तो एक प्रेशर निकालता है अपने अंदर से, तो प्रेशर मेंटेन करता है ये। और अगर जैसे हाई प्रेशर है तो आपकी जो वॉल होती है ब्लड वेसल की, वो क्या डायलेट भी हो सकती है, कंस्ट्रिक्ट भी हो सकती है, तो खिंच रही है और कम हो रही है, उसका एक कारण ट्यूनिका मीडिया है। और ट्यूनिका मीडिया में क्या मिलता है अपन को, लार्ज आर्टरीज मिलती हैं। Then lining of nerve cell, अपनी जो नर्व है उसकी लाइनिंग के अंदर भी, उसके ऊपर भी अपन को क्या मिलेगा, ये इलास्टिन टिश्यू मिलेगा।
आगे पढ़ते हैं, तीसरा तरह का फाइबर क्या है, रेटिकुलेट। ये भी एक तरह से कोलेजन फाइबर ही होता है, लेकिन जैसा कि नाम सजेस्ट, वही नाम में क्या रखा है ये होता है दुनिया के लिए, अपने लिए नाम में सब कुछ रखा हुआ है। तो जैसे रेटिकुलेट नाम है तो एक क्या होगा, रेटिकुलेट मतलब कि नेट लाइक अपीयरेंस, मतलब जो अपने होते नेट, नेट जैसे अपीयरेंस होता है, थिन होती है, मतलब कि जो कोलेजन फाइबर पतले होते हैं, ब्रांच होती है इसकी। वो कोलेजन फाइबर क्या थे, एक साथ बंडल में थे, ये ब्रांचेस के अंदर है, ठीक है ना, ये नेट लाइक अपीयरेंस है। और जहाँ पर ज़्यादातर कहाँ मिलेंगे, अपने जो लिम्फॉइड टिश्यू होते हैं, ग्लैंडुलर ऑर्गन्स होते हैं, लिम्फॉइड टिश्यू में आप आगे पढ़ेंगे, अपनी जो लिम्फ नोड हो गई या फिर स्प्लीन हो गया, उसके अंदर रेटिकुलेट टिश्यू बहुत मिलता है, तो अपन उसमें आगे पढ़ेंगे। अब जो फाइ अपन ने मैट्रिक्स डिस्कस कर लिया, अपन ने जो भी है अपना फाइबर डिस्कस कर लिए। अब जो बात हुई थी सेल्स की, basic structure and function unit of life, उसके बारे में डिस्कस कर लिया, कौन कौन से सेल जो है CONNECTIVE TISSUE में मिलते हैं। मैंने एक सिंपल सा फॉर्मूला दिया इसमें उनको याद करने के लिए, F square M square P square L. F square से दो बनते हैं फाइब्रोब्लास्ट और फैट सेल, एम स्क्वायर से दो बनते हैं, एक तो मैक्रोफेज बनता है, एक मास्ट सेल बनता है, पी स्क्वायर से दो बनते हैं plasma cell and pigmented cell, और एल से होता है अपना लिम्फोसाइट। तो अपन एक एक करके उनको डिस्कस करते हैं, ठीक है। फाइब्रोब्लास्ट जो है लार्ज फैट फ्लैट सेल्स होते हैं विथ इरेगुलर अपीयरेंस। फाइब्रोब्लास्ट जो सेल्स होते हैं, सबसे पहले तो बात बताना चाहूँगा मैं आपको कि फाइब्रोब्लास्ट जो है मोस्ट अबंडेंट, सबसे ज़्यादा मिलने वाला जो सेल है अपने CONNECTIVE TISSUE में वो यही है। CONNECTIVE TISSUE में, वापस मैं रिपीट कर रहा हूँ, CONNECTIVE TISSUE में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला सेल कौन सा है, फाइब्रोब्लास्ट ही है। दूसरी बात, ये लार्ज फ्लैट सेल्स होते हैं विथ इरेगुलर अपीयरेंस। देखिए मैंने दे रखा है, ये जो सेल है फ्लैट है, मतलब कि ये सेल होता है ऐसा, अगर मैं चौड़ाई में ऐसे बात करूँ तो फ्लैट सेल होता है, लेकिन इसका अपीयरेंस कैसा होता है, ऐसा इरेगुलर, इरेगुलर सेल होता है। इसका अपीयरेंस कोई फिक्स नहीं है कि इसी शेप में मिलेगा। ये सेल क्या होता है, फ्लैट होता है और इरेगुलर अपीयरेंस के साथ होता है। दूसरी बात, जैसे का नाम इसमें बता ही रहा है कि क्या होगा, अगर फाइब्रोब्लास्ट है तो क्या करेगा, सिक्रीट मैट्रिक्स एंड फाइबर्स। मैंने मैट्रिक्स में बताया था म्यूकोपॉलीसेक्राइड होते हैं, glycoprotein and some amount of fibres भी लिखा है मैंने। तो फाइब्रोब्लास्ट क्या करता है, मैट्रिक्स भी सिक्रीट करता है और फाइबर्स तो बनाएगा। और फाइबर्स कौन कौन से हुए, कोलेजन, इलास्टिन और रेटिकुलेट, ठीक है। फॉर्मिंग बोथ कोलेजन, इलास्टिन, और जो कोलेजन है उसी का एक पार्ट होता है रेटिकुलेट, ठीक है ना। तो रेटिकुलेट, कोलेजन, इलास्टिन ये सारे बनाता है। फंक्शन और बताना चाहूँगा, wound healing and secretion of first clotting factor. अपना फर्स्ट क्लॉटिंग फैक्टर जो होता है फिब्रिनोजन, उसका जो सिक्रीशन है वो भी यही करता है। मैंने कहा था अपने ब्लड के अंदर होता है, जो क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं ब्लड के अंदर होते हैं, तो ये टिश्यू जो है अपना वो रिलीज करता है, इसलिए ब्लड के अंदर अपना क्लॉटिंग फैक्टर तो मतलब आपके कहीं छिल गया तो ब्लड क्लॉट करवाना है तो वहाँ पे भी ये काम आएगा, क्योंकि क्लॉटिंग फैक्टर निकालता है। और वुंड हीलिंग, वुंड हीलिंग मतलब कि आपको कोई घाव हो गया तो उसको भरने का काम भी ये करेगा। कैसे भरेगा कि मान लीजिए ये आपकी स्किन है आपको लग गई तो ये आपका कट लग गया स्किन के अंदर या आपके टिश्यूज़ के अंदर के, ठीक है ना, ये कट है आपका। उसके बाद क्या हुआ, सबसे पहले इन सेल्स ने कुछ ना क्या कहा था मैंने, सिक्रीट करेंगे फाइबर्स। तो यहाँ के जितना भी इन्फेक्शन है प्राइमरी इंटेंशन से निकाल दिया जाता है, वो आप आगे वुंड हीलिंग प्रोसेस में पढ़ेंगे। तो क्या होता है कि यहाँ पे फाइबर्स डिपोजिशन होना चालू होता है। अगर फाइबर्स डिपॉजिट होंगे तो आपकी क्या होगी, स्किन बार बार पास आएगी, मतलब ये स्किन इधर की साइड आना स्टार्ट हो गया, फाइबर्स जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ के क्या होंगे, आपकी स्किन को पूरा, सॉरी थोड़ा सा आगे पीछे हो गया, यहाँ पे अपन वापस चलते हैं। तो हाँ यहाँ पे थे अपन। तो यहाँ पे क्या होगा, जो अपने फाइबर्स है, मान लीजिए वुंड हीलिंग का है, तो यहाँ पे फाइबर्स ये कट लगा था, तो यहाँ पे फाइबर जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ के थोड़ा सा आपका क्या करेंगे, वुंड को हील कर देंगे, आपका जो कट है वो भर जाता है, ठीक है। अब अगर ना फर्दर बात करते हैं कि वुंड हीलिंग बात कर ली, सिक्रेशन एंड क्लॉटिंग फैक्टर। अब आता है फैट सेल्स पे। फैट सेल्स को अपन एडिपोसाइट्स भी कहते हैं, फैट सेल्स को अपन एडिपोसाइट भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद store fat only in group और समटाइम्स सिंगल। इसको मैं समझाना चाहूँगा कि दूसरा नाम कौन सा है एडी फैट सेल्स का, एडिपोसाइट्स, ठीक है। साइट जो शब्द होता है अपना उसके लिए होता है, सेल्स के लिए, एडिपोज फॉर किसके लिए, फैट्स के लिए। देन मैंने यह लिखा है कि store fat only in group and sometimes singly, मतलब कि आपका जो फैट सेल है इसके अंदर फैट मिलेगा, कभी कभी किस में मिलेगा, ग्रुप के अंदर तो मिलेगा, जैसे फैट है तो ये फैट तो सेल है और उसके अंदर फैट मिल रहा है ऐसे ग्रुप्स के अंदर, या तो ऐसे मिलेगा, या फिर ये आपका, या फिर आपका जो ये सेल है तो ये सेल हो गया और आपका फैट क्या है बीच में, ठीक है ना। आगे और भी डिस्कस करेंगे कि कैसे होता है, है ना। अगर ये सिंगल एक ही मिल रहा है तो उसको अपन मोनोलोक्यूलर कहते हैं, और अगर बहुत सारे ऐसे ऐसे फैट के सेल मिल रहे हैं तो अपन उसको मल्टीलोक्यूलर कहते हैं, ठीक है। दो तरह के फैट होते हैं, वाइट, दो तरह के फैट होते हैं दोस्तों, एक तो वाइट होता है, एक ब्राउन होता है। वाइट जो होता है अपने ट्वेंटी से twenty five percent of body के अंदर होता है। वाइट फैट ही जिसको आप सबसे ज़्यादा कहते हो चर्बी जो होता है वो वाइट फैट होता है बॉडी का। अगर इंसान कह रहे हो कि आप ये मोटा है तो उसके पेट में जो चर्बी है ना वो वाइट फैट की है, है ना। और जो ज़्यादा ही पतला है तो उसके पास चर्बी ही नहीं है, उसके पास फैट ही नहीं है, तो वाइट फैट नहीं है उसके पास। सपोर्टिंग किडनी, और कहाँ कहाँ मिल सकता है ये फैट, है ना। ये किडनी को सपोर्ट करता है, अपनी आई है, अपनी आँख की जो है वहाँ पे भी सपोर्ट करता है, और स्किन के नीचे भी, स्किन के नीचे तो आप जिसको कहते हो आपका ये पेट है, मान लीजिए आपका ये पेट है और आपका नॉर्मल पेट की लाइनिंग ये है, तो उसके बीच में जो भरा हुआ है इतना मोटा पेट जो है आपका ये जो सारा है वो क्या है, स्किन के अंदर मिलने वाला फैट है जिसको आप चर्बी कहते हो, ठीक है। और कहाँ मिलता है, स्किन के अंदर तो मिल गया। उसके बाद होता है एज अ थर्मो रेगुलेटर, मैंने बताया था जो आपकी स्किन और अंदर की बॉडी है उसके टेम्परेचर को मेंटेन करने का काम भी क्या कर सकता है, ये फैट सेल करता है। थर्मो रेगुलेटर का काम, थर्मो मतलब टेम्परेचर, रेगुलेटर मतलब रेगुलेट करना किसी भी चीज़ को, तो जो टेम्परेचर मेंटेन कर रहा है वो यही कर रहा है, ठीक है।
अब वो कहते हैं ना कि भाई एक्सरसाइज करो, फैट घटाओ, पसीना आएगा तो आप पतले होगे, तो उसके अंदर क्या टेम्परेचर इंक्रीज भी होता है, आपका पसीना घट निकलता है, आपका फैट कम होता है, तो वो ऐसे रेगुलेट होता है। दूसरा आता है अपना कौन सा, ब्राउन। ब्राउन जो होता है प्रेजेंट इन, सबसे ज़्यादा ब्राउन जो होता है न्यू बॉर्न बेबी में मिलता है। क्यों होता है? क्योंकि ये जो ब्राउन फैट है ना, ये लूज होता है। जैसे ब्राउन फैट लूज हुआ उसमें से क्या होता है, एनर्जी प्रोडक्शन होता है, है ना। तो बनता तो है, पर ये क्या होता है कि एनर्जी कम बनाएगा लेकिन हीट ज़्यादा प्रोड्यूस करेगा। तो जो न्यू बॉर्न बेबी होता है, नया नया बच्चा होता है पैदा हुआ, उसके लिए एनर्जी जो होती है वो तो माँ के दूध से पहले ही मिल जाएगी, कोलेस्ट्रम जो होता है उससे मिलती ही है उसको। बट ये भी एक तरह से फैट जो है बच्चे में मिलता है, और वहाँ पे क्या होता है उसको बच्चे को एनर्जी बहुत कम मात्रा में प्रोवाइड करेगा, लेकिन हीट ज़रूर प्रोवाइड करेगा। जैसे ही ये थोड़ा सा गलेगा वहाँ पे हीट रिलीज़ होगी, तो ये क्या करता है बच्चे को नॉर्मल टेम्परेचर वैसे ही उसको गर्म रखने का काम करता है। ठीक है, आगे चलते हैं। तीसरा है मैक्रोफेजेस, जिसको हिस्टोसाइट भी कहते हैं। हिस्टोसाइट इसको इसलिए कहा क्योंकि हिस्टो का शब्द जो है, मैक्रोफेजेस मैंने बोला है, तो हिस्टो जो वर्ड आया है किसके लिए आया है अपना यहाँ पे, हिस्टो जो शब्द आया वो आया है टिश्यू के लिए, और साइट मतलब सेल। तो जो टिश्यू में मिलने वाला सेल है वो है मैक्रोफेजेस, जिसको अपन ने हिस्टोसाइट का। और याद रखना कि ये सेकंड मोस्ट अबंडेंट सेल होता है, बहुत ज़्यादा। पहला मोस्ट अबंडेंट सेल क्या था अपना, वो होगा शायद यहाँ पे अपन ने डिस्कस करा था पीछे, वो था फाइब्रोब्लास्ट। देन आगे अपन बात करते हैं मैक्रोफेज जो है सेकंड मोस्ट अबंडेंट सेल है, सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला सेल है। दूसरा अमीबा शेप्ड, अमीबा मतलब कि ये इरेगुलर, ये भी इरेगुलर शेप्ड का होता है, इसका कोई शेप नहीं होता। फिर शो फेगोसाइटोसिस क्या होता है, ये फेगोसाइटोसिस शो करता है। फेगोसाइटोसिस होता क्या है, एक इंगल्फिंग नेचर होता है, मतलब कि किसी चीज़ को निगल जाना। तो निगलने का जो नेचर होता है वो ये शो करता है। जैसे कि, कि आपका ये कोई पार्टिकल है, ठीक है, उसके अंदर ये पार्टिकल है, वहाँ पे अपन ने क्या करा है, ये सेल आया, सेल ने क्या करा अपना ये फेगोसाइटोसिस के लिए सूडोपोड्स बाहर निकाले और इसको पूरा ऐसे करके एनगल्फ कर लिया। तो ये जितना भी पार्टिकल है अपने सेल के अंदर रह गया, तो इसके वजह से क्या होगा, एनगल्फिंग नेचर होता है। तो ये क्या शो करता है अपन को, फेगोसाइटोसिस शो करता है। एग्जाम्पल क्या है, मोनोसाइट इन ब्लड। टिश्यू में तो हिस्टोसाइट कहते हैं, लेकिन अगर ब्लड के अंदर मिल रहा है तो उसको कहते हैं मोनोसाइट, क्योंकि ये क्या करता है, जितने फॉरेन मटेरियल बाहर से जो आ रहा है, बैक्टीरिया हो गया, कुछ भी हो गया, वो कोई एक्सटर्नल पार्टिकल है जो बॉडी के अंदर डिफेक्ट बना सकता है, तो उसको एनगल्फ करने का काम किसका है, इसका है। Then fibroblast in lymph node, lymph node के अंदर मिलने वाले मैक्रोफेजेस कौन कौन से होते हैं, फाइब्रोब्लास्ट होते हैं। ब्लड के अंदर मिलता है तो मोनोसाइट कहते हैं, लिम्फ नोड में मिलता है तो फाइब्रोब्लास्ट कहते हैं। और अगर कफर सेल्स लिवर के अंदर जो मिलते हैं मैक्रोफेजेस, वो कौन से होते हैं, कफर सेल्स कहते हैं। एक और एग्जांपल देता हूँ, जो अपने लंग्स हैं, जो अपने फेफड़े हैं, लंग्स के अंदर मिलने वाले का नाम है डस्ट सेल।
जो लंग्स के अंदर अपन को मिलते हैं उनका नाम होता है डस्ट सेल। जो मैक्रोफेजेस लंग्स में मिलेंगे उनको अपन डस्ट सेल कहते हैं। देन आगे बात करते हैं ल्यूकोसाइट्स, जिनको अपन डब्ल्यू बी सीज भी कहते हैं। Normally found in blood and play an important role in tissue defence mechanism. ये अपन आगे और पढ़ेंगे, पूरा ब्लड जो चैप्टर आएगा। तो ये टिश्यू साइट जो है अपने W B Cs, white blood cells, ये कहाँ पे मिलता है अपन को? ब्लड में। और ये बॉडी का जो डिफेंस मैकेनिज्म है अपना, उसके अंदर मतलब बचाव के अंदर काम करते हैं। फिर आता है प्लाज्मा सेल, इनको अपन क्लोन ऑफ लिम्फोसाइट्स कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये लिम्फोसाइट्स का प्रोडक्शन करते हैं। दो तरह के लिम्फोसाइट्स होते हैं, टी लिम्फोसाइट्स होता है और एक बी लिम्फोसाइट्स होता है। तो उनका प्रोडक्शन भी कौन करता है? प्लाज्मा सेल करता है। दूसरा अपन ने इसको बोला है कार्टव्हील सेल। कार्टव्हील सेल इसलिए बोला है क्योंकि इसका जो न्यूक्लियस होता है ना, वो कार्टव्हील जैसा होता है। आपको कुछ इस टाइप का न्यूक्लियस दिखेगा अगर आप माइक्रोस्कोपी देखेंगे तो, इसलिए इसको कार्टव्हील सेल भी बोला है। तीसरी बात, सिक्रीट एंटीबॉडीज़। तो ये वही है कि अगर ये टी और बी सेल रिलीज करता है और टी और बी सेल फर्दर क्या करते हैं, अपनी एंटीबॉडीज़ जनरेट करते हैं। तो टी और बी सेल से एंटीबॉडीज़ निकलवाने का काम भी किसका है? प्लाज्मा सेल्स का। और ये टी कौन कौन सी होती है? Immunoglobulin G, immunoglobulin A, M D E. इसको याद करने का ये मैंने प्रोसेस उसमें लगा रखा है कि भाई कैसे होता है ये, तो इसको याद करने का है गम दे। इसको याद करने का तरीका है गम दे। गम तो सबके जीवन में बहुत ही होता है, है ना। तो गम दे, सबको क्या चाहिए? गम चाहिए। पहले ही बहुत गम है जीवन में, और गम ले लो, ठीक है। तो इसको याद करने का ये कौन कौन से अपनी को एंटीबॉडीज़ होती हैं बॉडीज़ के अंदर। उसके आगे चलते हैं मास्ट सेल। मास्ट सेल बोलो, मैं तो भाई मस्त सेल बोलता था स्टार्टिंग से, मस्त सेल मेरे लिए आज भी मस्त सेल ही है। Also known as tissue basophil. Tissue basophil इसलिए होता है कि अगर अपन आगे बेसोफिल पढ़ेंगे, बेसोफिल के अंदर क्या होता है, बेसोफिल है, इसके अंदर कुछ छोटे छोटे ग्रेन्यूल्स मतलब कण मिलते हैं। इन ग्रेन्यूल्स के क्या होता है, टूटने की वजह से जब ये ग्रेन्यूल्स टूटते हैं ना, मतलब इनका क्या होता है, डीग्रेनुलेशन होता है, मतलब कि ये कण क्या होता है, टूट जाते हैं। तो इनके अंदर से कुछ स्पेशल क्या निकलते हैं, प्रोडक्शन होता है, कुछ एंजाइम बोलो या फिर कोई ऐसा सब्सटेंस बोलो जो कि आगे फर्दर और काम करवाते हैं। तो जो मस्ट मास्ट सेल है वो भी क्या होता है, बेसोफिल की तरह काम होता है। इसके अंदर भी छोटे छोटे ग्रेन्यूल्स होते हैं जो कि क्या क्या निकालते हैं, हिस्टामिन निकालते हैं, हिपेरिन निकालते हैं, सीरोटोनिन निकालते हैं। अपन आगे बात करेंगे क्या क्या है। मास्ट सेल जो है राउंडेड शेप मतलब गोल शेप में होता ही है, मैंने अभी यहाँ पे बना के दिखाई दिया कि गोल शेप में होता है, है ना, ग्रेनुलेटेड भी होता है। अब हिस्टामिन क्या है, सबसे पहले हिस्टामिन निकालता है जो कि काम क्या करता है, वेजोडाइलेशन का। वेजोडाइलेशन होता है कि आपकी नॉर्मल ब्लड वेसल है, है ना, और इसके ऊपर अगर हिस्टामिन ने ऐड करा तो क्या हो गया, इसका साइज़ बड़ा हो गया, तो क्या हो गया, डायलेट हो गई है। तो इसका साइज़ बड़ा हुआ, उसके से क्या हुआ, वेजोडाइलेशन हुआ। देन सीरोटोनिन, सीरोटोनिन क्या करता है, वेजो कंस्ट्रिक्शन का काम करता है। अगर मैं बता, बताना चाहूँ आपको कि सीरोटोनिन का क्या काम होता है तभी दिखाता हूँ, दो मिनट।
हम्म तो इसके अंदर सीरोटोनिन जो है, सीरोटोनिन क्या करता है, अपनी ब्लड वेसल है, इसके ऊपर सीरोटोनिन ने एक्ट कर तो ब्लड वेसल क्या हो गई, और पतली हो गई, है ना। अब दोनों के स्पेसिफिक फंक्शन है। अगर देखिए कि ये पाइप है, पाइप को आपने पतला कर दिया तो अंदर से जो पानी बह रहा है, मतलब कि इसमें से क्या बह रहा है, खून बह रहा है, तो उसका प्रेशर क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो वेजो कंस्ट्रिक्शन से प्रेशर इंक्रीज होता है, है ना। और अगर इसके अंदर मान लीजिए कि नॉर्मल सेल है, उसमें किसने काम कर दिया, हिस्टामिन ने काम कर दिया और वो बड़ा हो गया, तो मतलब कि यहाँ से जो खून बह रहा था और आपने पाइप को और खोल दिया तो क्या होगा, इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा बहेगा, तो उसके से क्या होगा, आपका ब्लड प्रेशर और कम होगा। तो जो अपना वेजो डायलेशन है उससे बीपी क्या होता है, वेजो डायलेशन से क्या होता है, वेजो डायलेशन से तो बीपी क्या होता है, डिक्रीज होता है, और वेजो कंस्ट्रिक्शन से बीपी क्या होता है, इंक्रीज होता है। Then heparin, heparin को अपन नेचुरल एंटीकोगुलेंट कहते हैं। एंटीकोगुलेंट का मतलब ये होता है कि आपकी बॉडी में क्या होता है, कोगुलेशन हो जाता है, मतलब कि जो आपके ब्लड सेल्स हैं वो इकट्ठे होकर एक ऐसा थ्रोम्बस बना लेते हैं, ऐसा थक्का बना लेते हैं, जिसकी वजह से क्या बीच में वे, वो ब्लड वेसल्स के अंदर अटक जाता है और आपका आगे जो ब्लड है वो पास नहीं हो पाता, उससे बहुत सारी दिक्कतें आती हैं। तो उसको गलाने के लिए बॉडी में पहले से नेचुरल एक एंटीकोगुलेंट बना हुआ है, तो कोगुलेशन जो बना हुआ उसको गलाना है तो क्या है, एंटीकोगुलेंट है, तो उसका क्या काम कौन करेगा, हेपेरिन करेगा। और निकलेगा किससे, अपना मास्ट सेल से। तो देख लीजिए मास्ट सेल इतना सारा काम कर सकता है बॉडी के अंदर, तो सच में मस्त ही है ये, इसका काम भी मस्त है। आगे डिफाई बात करते हैं, एक पिगमेंटेड सेल और मिलते हैं। पिगमेंटेड सेल होते हैं पर्टिकुलरली सिर्फ CONNECTIVE TISSUE के अंदर ही मिलेंगे, है ना। Skin and protect it from the harmful effect of UV rays, मतलब कि पिगमेंट है, जैसे पिगमेंट का मतलब होता है कलर देना, है ना। आज को बहुत सारे लोगों के अलग अलग कलर हैं, तो पिगमेंट का कलर काम होता है कलर देना, और मिलता कहाँ पर है CONNECTIVE TISSUE, अपने स्किन में मिलता है। और बचाव किससे करता है, अपना जो यूवी रेज है, एक हार्मफुल यूवी रेज होता है यूवीबी, यूवीबी जो रेज होती है वो क्या होती है, अपनी स्किन कैंसर और बहुत सारे कैंसर ऐसे हो जाते हैं अंदर जीन म्यूटेशन कर सकते हैं, जिसकी वजह से अपन को कैंसर प्रोडक्शन हो सकता है, कार्सिनोजेनिक हो सकती है वो, और भी दिक्कत आ सकती है। तो अपन को जो हार्मफुल यूवी रेज है उससे भी कौन बचाता है, पिगमेंटेड सेल ही बचाता है। अब आगे बात करेंगे क्लासिफिकेशन क्या होता है CONNECTIVE TISSUE का। जनरली CONNECTIVE TISSUE को अपन ने दो चीज़ों में बांटा है। उस CONNECTIVE TISSUE का नाम है एक तो connective tissue proper and connective tissue special. Connective tissue को प्रॉपर को अपन ने और बांटा है फर्दर किसके बेसिस पे बांटा है अपन ने, एक तो मैट्रिक्स के बेसिस पे बांटा है, ठीक है, एक उसके अंदर के फाइबर्स और सेल्स के बेसिस पे कि मैट्रिक्स, फाइबर्स और सेल्स जो है उसमें कैसा मिलेगा प्रॉपर के अंदर, ठीक है, और कैसा अरेंजमेंट होगा। तो लूज CONNECTIVE TISSUE, इसको अपन एक और नाम देते हैं, इसका नाम एरोलर CONNECTIVE TISSUE भी है, फर्दर पढ़ेंगे। दूसरा है dense connective tissue, reticulate connective tissue, pigmented connective tissue और इलास्टिन CONNECTIVE TISSUE, ठीक है ना। उसके बाद CONNECTIVE TISSUE स्पेशल होते हैं। स्पेशल के अंदर अपने कौन कौन से आते हैं, blood, lymph, skeletal connective tissue, cartilage भी इसी के अंदर ऐड होता है, एक कार्टिलेज भी इसी के अंदर ऐड हो जाएगा, ठीक है ना, वो भी स्पेशलाइज्ड CONNECTIVE TISSUE के अंदर ही आता है।
फर्दर और डिस्कस करेंगे, पहले मैं यहाँ समझा दूँ कि लूज कनेक्टिव टिश्यू है मतलब कि लूज मतलब ढीला, तो इसके अंदर का जितने मैट्रिक्स फाइबर सेल्स होंगे, और मान लीजिए मैंने एक छोटा सा ले लिया आपका टिश्यू का भाग, है ना, तो इसके अंदर सेल्स और मैट्रिक्स होगा और फाइबर्स कैसे होंगे, ऐसे लूजली अरेंज होंगे, ऐसे दूर दूर होंगे और ढीले ढीले अरेंज होंगे, ठीक है। तो इसलिए लूज कनेक्टिव टिश्यू हो गया। दूसरा मैं बात करता हूँ डेंस कनेक्टिव टिश्यू, तो वही सेम कि ये फाइबर मैंने एक वो ले लिया, टिश्यू का पार्ट ले लिया, तो इसके अंदर मैट्रिक्स सेल्स और फाइबर्स कैसे अरेंज होंगे इस टिश्यू के अंदर, डेंस है, डेंस मतलब टाइट, बहुत टाइट पैक्ड होते हैं, तो इसके अं-, इस वाले टिश्यू में कैसे होंगे ये, ऐसे टाइटली अरेंज होंगे सारे के सारे, बहुत पास पास और टाइटली अरेंज होंगे सबके सब, ठीक है। और उसके बाद आता है रेटिकुलेट कनेक्टिव टिश्यू। रेटिकुलेट के जैसे सेल पहले मैंने पता पढ़ा दिया आपको कि रेटिकुलेट जो होता है कोलेजन फाइबर का एक पार्ट होता है, और कैसे होता है रेटिकुलेट मतलब नेट लाइक अपीयरेंस, तो इसके अंदर कुछ इस तरह का अपीयरेंस दिखेगा आपको टिश्यू के अंदर अगर आप इसको देखते हैं, है ना। फिर बाद में पिगमेंटेड सेल अपन ने पहले ही पढ़ लिया, पिगमेंटेड टिश्यू क्या होता है, आपकी स्किन को बचाता है। इलास्टिन कनेक्टिव टिश्यू अपन पढ़ चुके हैं, इलास्टिन का बना हुआ होता है जो कि आगे क्या होता है, फ्लेक्सिबल एक्सटेंसिबल दोनों होता है, आगे उसके अंदर अपन को क्या प्रोवाइड कराता है, मूवमेंट भी प्रोवाइड करवाता है। अपन और भी पढ़ेंगे आगे फर्दर, इन सब पॉइंट्स को अपन डीपली डिस्कस करेंगे, है ना। तो अपन इस क्लास को आज यहीं ख़त्म करते हैं, क्योंकि इसके मैं कनेक्टिव टिश्यू के दो पार्ट बनाना चाह रहा हूँ, क्योंकि ये बहुत बड़ा टॉपिक है। अभी तक अपन ने सिर्फ इंट्रोडक्शन, उसके अंदर कौन-कौन से सेल पाए जाते हैं, उसके अंदर कौन-कौन से मैट्रिक्स पाया जाता है और उसके अंदर कौन-कौन से फाइबर्स पाए जाते हैं, अपन ने उनके बारे में एक नॉर्मल डिस्कशन किया है। जो भी मैंने उनके बारे में लिखा है आप उसको नोट कर लीजिए। वो सिर्फ ऐसा थ्योरी पार्ट नहीं दिया है मैंने इसका एक्स्ट्रा ज़्यादा, मैं सिर्फ वो पॉइंट डाले हैं जो माँगता है, जो पॉइंट होते हैं, तो मैंने इनको पॉइंट्स के अंदर लिखा है, आप उन पॉइंट्स को जनरली लिख लीजिए, ठीक है ना। तो क्ला-, क्लासिफिकेशन अपन ने थोड़ा सा जान लिया है, नेक्स्ट क्लास में इसको और कंटिन्यू करेंगे। तो दोस्तों please like share and subscribe याद रखना है। दुनिया को चाटा मारो मत मारो, यहाँ पे ज़रूर मारना है। और किसको मारना है, लाइक बटन को चाटा मारना है, सब्सक्राइब बटन को मारना है। और अगर हमसे कोई गलती होती है वीडियो बनाने में तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में हमको ज़रूर बताएं कि हमसे कहीं गलती हुई है या आपको कुछ फर्दर जानना है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो very very thank you all of you. और वही जनता को मेरा गुड बाय, और मेडिको डायनेमिक्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इंस्टाग्राम पे पेज है दोस्तों, उसको भी लाइक करें। Thank you.